हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं vaibhava Shrivastava एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel success pride पर। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हमने लास्ट यूनिट में क्रॉस ड्रेनेज वर्क, हमने लास्ट वीडियो में क्रॉस ड्रेनेज वर्क कंप्लीट किया था और क्रॉस ड्रेनेज वर्क की अगर हम बात करें तो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक था। तो आज के इस लेक्चर में हम एक नया यूनिट स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है Hydraulic Structure। अगर मैं Hydraulic Structure की बात करता हूं तो इसमें Reservoir भी काउंट होता है, Hydraulic Structure की बात करता हूं इसमें डैम भी काउंट होगा, Hydraulic Structure की बात करूंगा तो स्पिल्स बे भी काउंट होगा। तो आज के लेक्चर में मैं आपको Reservoir और इसकी प्लानिंग से रिलेटेड जो टर्मिनोलॉजी है वो आपको यहाँ पर आज के लेक्चर में बताने वाला हूँ। जैसे कि हम बात करें तो कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है Dead storage क्या है, नॉर्मल पूल लेवल क्या है, maximum pool level क्या है, तो useful storage क्या है, तो इन सभी से रिलेटेड क्वेश्चंस हमें पूछे जाते हैं, तो वो Reservoir से रिलेटेड होते हैं। साथ ही साथ पूछ लिया जाता है Reservoir कितने, सॉरी Reservoir कितने टाइप के हैं, क्या हैं, किस तरीके से हैं, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर पूछी जाती हैं। तो उन्हीं से रिलेटेड आज हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हमें ये समझना जरूरी है Reservoir क्या है। Reservoir क्या है, मान लीजिए यहाँ पर कोई इस तरह का स्ट्रक्चर आपने बनाया, ये रिवर आ रही थी, ये रिवर आ रही थी, रिवर में आपने कोई स्ट्रक्चर बनाया, स्ट्रक्चर बनाने के बाद रिवर का जो लेवल है वो रिवर का पानी का लेवल उठ जाएगा, यानी इस तरीके से पानी का लेवल। तो ये जो पूल बना है वाटर पूल, ठीक है, फूल नहीं पूल, ठीक है, तो हम बात कर रहे हैं यहां पर जो पूल बना है वाटर पूल बना है, इस वाटर पूल की यदि हम बात करते हैं तो ये जो पूल बना है अपस्ट्रीम साइड पर उसको हम बोलते हैं Reservoir. तो Reservoir कुछ भी नहीं है, एक Hydraulic Structure के पीछे ये जो स्ट्रक्चर बनाया है, अब ये डैम हो सकता है या स्पिलवे हो सकता है, ठीक है। तो हम बात कर रहे हैं एक Hydraulic Structure के पीछे जो वाटर का पूल बनाया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम Reservoir बोलते हैं। अब ये जो पूल का कंस्ट्रक्शन है डिफरेंट तरीके से हो सकता है, जैसे कुछ बड़े पूल्स बन सकते हैं, कुछ छोटे पूल्स बन सकते हैं, या उनके पर्पस के बेसिस पर यदि मैं बात करता हूं तो अलग-अलग तरीके के पूल्स वहां पर मिल सकते हैं। लाइक कुछ केवल स्टोरेज करने के लिए हैं, कुछ केवल फ्लड को कंट्रोल करने के लिए हैं, कुछ केवल डिस्ट्रीब्यूशंस करने के लिए हैं, और कुछ काफी सारे प्रोजेक्ट को देखने के लिए हैं। जैसे मान लीजिए ये पूल जो बनाया गया irrigation के लिए बनाया जा सकता है, ये पूल इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशंस के लिए बनाया जा सकता है, ये पूल हम बात करते हैं फ्लड को कंट्रोल करने के लिए बनाया जा सकता है, ये पूल वाटर डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम को कंट्रोल करने के लिए बनाया जा सकता है। तो डिफरेंट पर्पसेस के बेसिस पर पूल बनाते हैं और उसके बेसिस पर हम Reservoir का क्लासिफिकेशंस कर रहे होते हैं। तो हमें देखना है कि Reservoir क्या है, Reservoir का क्लासिफिकेशंस क्या है, उसके बाद हम आगे की साइड बढ़ेंगे और जो हमारा टॉपिक होगा Reservoir के डिफरेंट टर्मिनोलॉजी की बात हम यहां पर करेंगे, ठीक है। तो अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले Reservoir की एक सिंपल सी डेफिनेशंस मैं यहां पर लिखवा रहा हूं, वो आपको नोट डाउन करनी है, ठीक है।
Reservoir is defined as pool of water behind hydraulic structure, hydraulic structure, और हम बोल सकते हैं अपस्ट्रीम साइड, अपस्ट्रीम साइड, ठीक है। बिहाइंड Hydraulic Structure के पीछे जो पूल बनाया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम Reservoir बोलते हैं, ठीक है। और अगेन हम डिपेंड करते हैं, ठीक है, depending on, depending on its purposes and uses. Purposes और यूजेस के बेसिस पर हम ये पूल को डिफाइन करते हैं कि ये पूल बड़े साइज का बनेगा, ये पूल छोटे साइज का बनेगा, उसके बेसिस पर डिफाइन। तो Reservoir क्लियर हुआ। अब डैम क्या है? डैम एक Hydraulic Structure. देखो हम बात कर रहे हैं यहां पर जो हमने ये स्ट्रक्चर बनाया था, यहां तो पानी का पूल है, ये पानी का पूल क्या कहा जाएगा, Reservoir कहा जाएगा। लेकिन जो ये स्ट्रक्चर बनाया है ये डैम कहा जा सकता है, बियर कहा जा सकता है, बैराज कहा जा सकता है, तो वो स्ट्रक्चर है। और इसके ऊपर पानी को एस्केप करने के लिए क्या बनाएंगे हम, ये यहां पर बनाएंगे एक स्पिलवे बनाएंगे। तो अभी मैं ये पूरा क्रॉस सेक्शन आपको दिखा दूंगा कि किस तरीके से इस क्रॉस सेक्शन को हम बात कर रहे होते हैं, ठीक है। अंडर स्लुइस कहाँ होंगे या स्लुइस ओपनिंग कहाँ होगी, वो सारी बातें हम इसके अंदर करेंगे। लेकिन अगर हम बात करें, अगर हम बात करें कि reservoir are classified, reservoir are classified as follows, as follows. कितने तरीके से Reservoir को क्लासिफाई किया गया है यह भी आपके लिए जानना जरूरी है। अब ये जानना क्यों जरूरी है, क्योंकि एक Reservoir है उसको मल्टीपर्पज हम Reservoir बोलेंगे या नहीं बोलेंगे, वो हमें इन सभी बातों से क्लियर होने वाला है। तो ये बताओ, डैम और Reservoir में क्लियर हुआ? तो आज का जो टॉपिक है Reservoir and it's Planning है, और Reservoir से रिलेटेड टर्मिनोलॉजी हम यहां पर पढ़ने वाले हैं। तो Reservoir and it's Planning, ठीक है। अब हम बात करेंगे Reservoir के क्लासिफिकेशन की, कि Reservoir का क्लासिफिकेशन किस किस बेसिस पर किया गया है या किस तरीके से किया गया है। तो Reservoir के क्लासिफिकेशंस की यहां पर बात कर रहे हैं, ठीक है। तो Reservoir classification, Reservoir classification, ठीक है, Reservoir क्लासिफिकेशन। अगर हम Reservoir को देखें तो हम डिफरेंट तरीके से इसको क्लासिफाई कर सकते हैं। पहला storage reservoir, और इसी को बोला जाता है conservation reservoir, conservation reservoir, storage reservoir और कंजर्वेशन Reservoir, ठीक है। दूसरा यदि मैं बात करता हूं यहां पर तो हमारा जो होता है flood, sorry flood control reservoir, flood को कंट्रोल करने के लिए जो Reservoir बनाया जाएगा वो फ्लड कंट्रोल Reservoir, ठीक है। तीसरा बोला जाएगा वो होता है डिस्ट्रीब्यूशन, या फिर इसी को बोला जाता है डाइवर्जन Reservoir, डाइवर्जन Reservoir, ठीक है। एंड फाइनली जो लास्ट वन आता है वो आता है मल्टीपर्पज Reservoir, Reservoir. अब ध्यान देना इन सब में अंतर क्या है वो हमें बात समझना है, ठीक है। स्टोरेज या कंजर्वेशन Reservoir, तो हम देखते हैं जिस समय बारिश होती है उस समय पानी ज्यादा आता है, ठीक है। मान लीजिए एक नॉर्मल रिवर बह रही है तो रिवर में क्या होता है जनरली नॉर्मल जितना इनफ्लो होता है उतना ही आउटफ्लो हो जाता है। लेकिन कई बार क्या होता है एक पीक डिमांड होती है, मतलब एक डिमांड ज़्यादा, जितना इनफ्लो है उससे ज़्यादा डिमांड की जरूरत है, तो उसके लिए क्या कर रहे हैं हम इनफ्लो को रोक रहे हैं और पानी का लेवल बढ़ाते जा रहे हैं, मतलब स्टोरेज करने की बात कर रहे हैं। साथ ही साथ आसपास के एरिया में जो बारिश हो रही है उस बारिश को पानी को भी यहां पर हम स्टोर कर ले रहे हैं, और जब पीक आवर्स डिमांड होगी या हमारी पीक डिमांड्स होंगी उस डिमांड में इस पानी को यूज कर लेंगे। तो ऐसा Reservoir जिसमें पानी को स्टोर किया जाता है और जरूरत पड़ने पर उस पानी को यूज किया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं, storage Reservoir, या हम उस पानी का क्या कर रहे हैं, कंजर्वेशन कर रहे हैं, तो कंजर्वेशन Reservoir. और ये Reservoir जो जनरली हमारे रिक्वायर्ड होते हैं वो किन कामों के लिए रिक्वायर्ड होते हैं, ये जनरली जो रिक्वायर्ड होते हैं हमारा रिक्वायरमेंट इनकी जो होती है वो होती है इरिगेशन पर्पस से या इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के पर्पस से। जनरली वाटर डिस्ट्रीब्यूशंस के लिए हम बात करते हैं, वाटर डिस्ट्रीब्यूशन इसका एक कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शंस हो जाता है। वाटर डिस्ट्रीब्यूशंस के लिए हमें ज़्यादा स्टोरेज की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर हमें हाँ कहीं कहीं ज़रूरत पड़ती है तो वहां पर हम बात करेंगे डिस्ट्रीब्यूशन Reservoir की, कि वो छोटे Reservoir होते हैं जो वाटर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए यूज किए जाते हैं। तो storage Reservoir या कंजर्वे-, कंजर्वेशन Reservoir समझ में आया, ठीक है। तो अपस्ट्रीम जो रिवर आ रही है उसमें एक स्ट्रक्चर बनाएंगे और पीछे पानी का पूल बना देंगे जिसमें पानी का स्टोरेज होगा, जो एक्सेस वाटर होगा वो स्टोरेज हो जाएगा और जब उसको यूज करना होगा, क्रिटिकल टाइम होगा, उसको हम यूज कर लेंगे, ठीक है। फ्लड कंट्रोल, तो ये Reservoir जो होते हैं वो केवल और केवल फ्लड को कंट्रोल करने के लिए बनाए जाते हैं। मान लो जैसे एक जनरल एग्जाम्पल मैं ले रहा हूं, बिहार में कोशी रिवर, ठीक है। कोशी रिवर्स पे जो होता है वो फ्लड बहुत ज्यादा आता है या नहीं? अगर फ्लड बहुत ज़्यादा आता है वहां पर तो फ्लड को कंट्रोल करने का कुछ ना कुछ मैकेनिज्म होना चाहिए या नहीं, और उसी मैकेनिज्म की हम बात कर रहे हैं, वो फ्लड कंट्रोल Reservoir है। तो फ्लड का जितना एक्सेस वाटर आया उसको कुछ स्टोर किया और कुछ पानी को निकाल दिया।
तो यहां पर जो Reservoir के पीछे, पूल के पीछे जब पानी निकालना है तो जो Gate की कैपेसिटी है वो storage reservoir से ज्यादा चाहिए या नहीं, क्योंकि यहां पर पानी बहुत बल्क में आ रहा है, यहां पानी थोड़ा-थोड़ा आ रहा है और उसको स्टोर किया जा रहा है और उसको डिलीवर किया जा रहा है, लेकिन यहां पर पानी बहुत बल्क में आ रहा है, बहुत ज्यादा पानी आ रहा है। तो यहां पर दोनों में अंतर क्या है, ये फ्लड के वाटर को कंट्रोल करने के लिए बनाया गया Reservoir है। तो यहां पर जो Gate की ओपनिंग होगी वो Gate की ओपनिंग बड़े साइज के होंगे। Bigger size of gate openings are used. अगर storage reservoir में भी हम bigger side of bigger sorry bigger size of gate opening को यूज कर लेते हैं तो वो फ्लड को भी कंट्रोल कर सकता है। तो बात कर रहे हैं स्टोरेज में, स्टोरेज करेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी एक कांस्टेंट रेट से पानी को छोड़ते जाएंगे, लेकिन यहां पर कांस्टेंट रेट से तो छोड़ेंगे ही और साथ में जो एक्सेस वाटर आएगा जो बहुत ही ज्यादा बल्क में होगा उसको छोड़ने के लिए हम बड़ी Gate ओपनिंग यूज करेंगे, वो फ्लड Reservoir हो गए। ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन एंड डाइवर्जन Reservoir, देखो यहां पर जो वाटर पूल होंगे वो बड़े-बड़े होंगे, वाटर पूल होंगे, Reservoir होंगे जो बड़े साइज के होते हैं, लेकिन ये छोटे साइज का Reservoir जैसे लेक या पॉन्ड, जैसे कि हम बात करें लेक या पॉन्ड, तो लेक के थ्रू या पॉन्ड के थ्रू वाटर सप्लाई को हम बात कर सकते हैं या नहीं। तो हम क्या करेंगे, एक छोटा सा बियर बना दिया, ये पानी बह रहा है, यहां पर छोटा सा बियर बना दिया, कुछ हद तक स्टोरेज किया और बाकी पानी को यहां से निकलने दिया, बाकी पानी को क्या किया, निकलने दिया। तो डिस्ट्रीब्यूशन करने के पर्पज से केवल छोटा सा पूल बनाएंगे और छोटा सा स्टोरेज रखते हैं, तो ऐसे Reservoir को क्या बोलते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन। डाइवर्जन क्यों बोला, क्योंकि हो सकता है कि यहां पर जो वाटर का पूल बनाया उसको कहीं और दूसरी जगह डाइवर्ट कर दिया। पानी, ये नदी जा रही थी, एक मिनट यहां पर देखिएगा, यहां पर एक शहर है और नदी यहां से पास हो रही है, ठीक है। अब इस शहर में पानी ले जाना है तो इस पानी को डाइवर्ट किया, यहां पर पूल बना करके, वाटर का पूल बना करके डाइवर्ट किया सिटी की साइड पे। तो छोटा सा पूल बना करके जिससे आगे जो लोग रह रहे हैं उस नदी का पानी उन लोगों को भी मिल सके, इस तरीके की स्कीम बनाई जाती है, तो उसको बोलते हैं डिस्पर, सॉरी, डिस्ट्रीब्यूशन एंड डाइवर्जन। तो अगर तुमसे पूछे कि डिस्ट्रीब्यूशन एंड डाइवर्जन Reservoir की जब बात कर रहे हैं तो वाटर पूल जो होता है, वाटर पूल की कैपेसिटी या वाटर पूल जो होता है उसका साइज जो होगा वो स्टोरेज और फ्लड Reservoir के कंडीशंस में, कंपैरिजन में कम होगा। बिल्कुल सही स्टेटमेंट हो जाएगा, फ्लड Reservoir के कंपैरिजन में कम होगा। तो ऐसा Reservoir हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं distribution and diversion reservoir. Multipurpose reservoir, जब हमारे दिमाग में काफ़ी सारे प्रोजेक्ट को हम दिमाग में रखते हैं, जैसे हमें बात करना है कि उसी Reservoir से इरिगेशन करना है, उसी Reservoir से इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन करना है, उसी Reservoir से वाटर डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम को भी फॉलो करना है और उसी Reservoir से फ्लड कंट्रोल, तो मल्टीपर्पज़ हो गया। एक, दो या दो से ज़्यादा पर्पसेस को जब हम फुलफिल करने की बात कर रहे होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, मल्टीपर्पज Reservoir बोलते हैं, मल्टीपर्पज Reservoir. लेकिन ध्यान रखना, अब तुम्हारा ये डाउट आएगा सर मल्टीपर्पज है तो इस स्टोरेज से हम इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट कर रहे हैं और इरिगेशंस भी कर रहे हैं, तो सर यहां तो दो प्रोजेक्ट को काउंट कर लिया है, दो प्रोजेक्ट को काउंट कर लिया है, तो इसको भी क्या मल्टीपर्पज नहीं बोलना चाहिए? ऐसा डाउट आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है। लेकिन ध्यान रखना मल्टीपर्पज केवल जब ही बोला जाएगा जब इस Reservoir की डिजाइनिंग बहुत सारे प्रोजेक्ट को दिमाग में रखते हुए करेंगे। बट अगर एक Reservoir की प्लानिंग केवल इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के पर्पज से की गई है और वो, वो इरिगेशंस को भी फुलफिल कर रहा है और वाटर डिस्ट्रीब्यूशन को भी फुलफिल कर रहा है, तो उसको मल्टीपर्पज नहीं बोला जाएगा, वो उसके कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शंस कहे जाएंगे। वो क्या कहे जाएंगे? उसके कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शंस कहे जाएंगे। तो अभी क्लियर हुआ मल्टीपर्पज या स्टोरेज, मल्टीपर्पज या फ्लड कंट्रोल, मल्टीपर्पज या डिस्ट्रीब्यूशन या डाइवर्जन Reservoir, जो भी हुआ तो उस कंडीशन में हमें Reservoir क्लियर हुए या नहीं। मल्टीपर्पज किसको बोलना है? जब आप डिजाइनिंग ही कर रहे हैं बहुत सारे प्रोजेक्ट को ध्यान में रखते हुए, तो उसी कंडीशंस को केवल मल्टीपर्पज बोला जाएगा। लेकिन अगर स्टोरेज कर रहे हैं केवल इरिगेशन के पर्पज से और बाद में उसको वाटर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए भी यूज कर ले रहे हैं, तो उसको मल्टीपर्पज नहीं बोला जाएगा। इरिगेशन के पर्पज से किया इसलिए स्टोरेज हो गया, और उसका कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शंस क्या हो गया? इरिगेशन जो हो गया, सॉरी वाटर डिस्ट्रीब्यूशन जो हो गया उसका कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शंस हो गया। तो डिफरेंट टाइप के जो Reservoir बनाए हैं वो हमें क्लियर हुए। कई बार इसको फ्लड कंट्रोल की जगह फ्लड प्रोटेक्शन Reservoir भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? फ्लड कंट्रोल की जगह फ्लड प्रोटेक्शन Reservoir भी बोल देते हैं। तो ये भी हमें थोड़ा सा यहां पर ध्यान रखना है। और डाइवर्जन कई बार यूज नहीं किया जाता है, केवल डिस्ट्रीब्यूशन Reservoir यूज किया जाता है। कई बुक्स में केवल इसका नाम डिस्ट्रीब्यूशन Reservoir दिया है। तो डाइवर्जन क्यों बोला है? क्योंकि पानी को डाइवर्ट करने की बात कर रहे हैं वहां पर, इसलिए डाइवर्जन Reservoir इसको बोला गया है। ठीक है, अगर हम बात कर रहे हैं तो ये क्या होते हैं? Reservoir लिख लीजिएगा, reservoir constructed for storing the excess water, excess water and, and used it in peak demand time. ऐसे Reservoir को क्या बोलते हैं हम? हम बोलते हैं storage reservoir. Example, constructed for, constructed for irrigation, comma electricity generation ETC. जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन, irrigation इनके लिए किए जाते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, storage reservoir. तो देखो शॉर्ट एंड कम से कम शब्दों में, reservoir constructed for storing the excess water and used it in peak demand time. जो पीक डिमांड टाइम में यूज करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, स्टोरेज या कंजर्वेटिव Reservoir बोलते हैं। स्टोरेज या कंजर्वेटिव Reservoir उसको बोल दिया जाता है, ठीक है। अब यहां पर जो Gate ओपनिंग होगी वो छोटी होती है। छोटी होने का मतलब है एक कांस्टेंट रेट से आउटफ्लो डिस्चार्ज होता रहता है। इनफ्लो तो कितना भी हो सकता है, आउटफ्लो डिस्चार्ज कांस्टेंट। तो एक पर्टिकुलर लेवल मेंटेन करना पड़ता है कि इनफ्लो और आउटफ्लो, आउटफ्लो सेम रहे, जितना इनफ्लो रहे उतना आउटफ्लो रहे, लेकिन अगर जरूरत पड़ती है तो आउटफ्लो डिमांड को थोड़ा सा बढ़ा दिया जा सकता है। किसके बेसिस पे? एक्सेस वाटर स्टोरेज के बेसिस पे हम उसको क्या करते हैं, थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। तो ये हमारे कहे जाते हैं स्टोरेज या कंजर्वेशन Reservoir, ठीक है। अगेन, अगेन, अगेन दूसरा हमारा क्या है, दूसरा है फ्लड कंट्रोल या फ्लड प्रोटेक्शन Reservoir. तो हम बात करते हैं these are constructed to control flood, control और protect the flood condition, flood conditions. Flood conditions को कंट्रोल या प्रोटेक्ट करने के लिए हम बात क्या कर रहे हैं, हम बनाते हैं यहां पर क्या बनाते हैं, वो हम बनाते हैं वहां पर एक Reservoir, ठीक है। तो अगर इस Reservoir की सेफ कैपेसिटी की बात करें तो हम बात करते हैं safe capacity of this reservoir is equal to safe capacity of reservoir is total inflow is equal to total outflow. लेकिन अगर हम बात कर रहे हैं इनफ्लो बहुत ज्यादा हो रहा है, आउटफ्लो कम हो रहा है, तो फ्लड की कंडीशंस बन रही है और उसको कंट्रोल करना किसका काम है, हमारा फ्लड कंट्रोल Reservoir का। अगेन यहां पर एक और पॉइंट लिख लीजिएगा, the sluice opening, sluice opening is bigger than, bigger than storage reservoir. Storage reservoir, storage reservoir के कंपैरिजन में इसकी जो स्लुइस ओपनिंग होगी वो स्लुइस ओपनिंग क्या होगी, बड़ी साइज की हो जाएगी, जिससे हम ज्यादा से ज्यादा पानी को यहां पर, यहां पर हम निकाल सकें। तो वो कंडीशंस की हम यहां पर बात कर रहे हैं। क्लियर है बात? तो स्लुइस ओपनिंग है bigger than the storage reservoir रखना है हमें, ठीक है।
अगेन अगर हम बात करते हैं यहां पर डिस्ट्रीब्यूशंस या डाइवर्जन Reservoir की, डिस्ट्रीब्यूशन या डाइवर्जन Reservoir की, तो जब हम डिस्ट्रीब्यूशन या डाइवर्जन Reservoir की बात करते हैं तो हम बात करते हैं कंस्ट्रक्टेड टू डाइवर्ट और टू डिस्ट्रीब्यूट द, यहां नीचे लिख रहा हूं, डाइवर्ट और to distribute the water, distribute the water, hence small pools like ponds and lakes are constructed. यहां पर जो वाटर पूल होंगे वो स्मॉल वाटर पूल होंगे as compare to storage and flood control reservoir. Flood control reservoir के बात करें तो उस कंडीशन में हमारा क्या होगा कि स्मॉल पूल्स हम बात करते हैं, ठीक है। तो हम बात कर रहे हैं small supply are done, small supplied, supplied are fulfilled. हम बात कर रहे हैं यहां पर जो होता है वो स्मॉल वाटर सप्लाइड को फुलफिल किया जाता है। तो जनरली ये जो स्कीम होती है वाटर डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम के लिए बनाए जाते हैं। तो अगर हम लिखना चाहें इसका एग्जाम्पल, एग्जाम्पल लिखना चाहें water distribution scheme, water distribution purposes, ये जनरली किसके लिए होते हैं? वाटर डिस्ट्रीब्यूशन पर्पजेस के लिए इनको यूज किया जाता है। तो मुझे बताइएगा ये तीनों क्लियर हैं अभी? तीनों बिल्कुल कट टू कट क्लियर हो गए हैं आपको, यानी ठीक है। अब हम बात कर रहे हैं when, when reservoir is constructed, constructed by keeping in mind, keeping in mind different purposes, different purposes. जब भी दो या दो से ज्यादा हम बात कर रहे हैं, पर्पजेस को दिमाग में रखते हुए हम डिजाइनिंग कर रहे हैं, दो या दो से ज्यादा। यहां पर देखो एक सिंगल एम लेकर के चलेंगे, दूसरा एम फुलफिल हो सकता है, लेकिन यहां पर हम बात कर रहे हैं दो या दो से ज्यादा एम को दिमाग में रखते हुए जब हम इसकी डिजाइनिंग कर रहे होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? मल्टीपर्पज Reservoir बोलते हैं, मल्टीपर्पज Reservoir बोल सकते हैं। Example, a reservoir constructed to serve, to serve for irrigation, comma electricity generation and water supply, and water supply. अगर हम तीन चीज़ों को दिमाग में रखते हुए कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं तो यहाँ पर जो Reservoir बनेगा वो थोड़े बड़े साइज का बनेगा, पूल जो होगा वो बड़े साइज का बनेगा। और यहाँ पर Gate ओपनिंग भी स्टोरेज से तो बड़ी होगी बट फ्लड कंट्रोल से छोटी भी हो सकती है। तो ध्यान रख लेना, मल्टीपर्पज़ Reservoir केवल तभी कहा जाएगा जब मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट को दिमाग में रखते हुए हम बात कर रहे हैं। ठीक है, तो हम बात कर रहे हैं कि एक पर्पस को डिवाइड, एक पर्पस को दिमाग में रखते हुए मैंने क्या किया, अपना Reservoir हमने डिज़ाइन किया, बट वो अदर पर्पसेस भी फुलफिल कर रहा है तो उसको मल्टीपर्पज़ Reservoir नहीं बोला जाएगा। तो ये हो गए हैं आपके डिफरेंट तरीके के Reservoir जिनको आप नोट डाउन कर सकते हैं, यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। I hope कि ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, अब बिल्कुल क्लियर हो चुकी होंगी। ठीक है, तो ये हम बात कर रहे हैं मोर देन वन पर्पजेज, या हम बात कर रहे हैं टू और मोर पर्पजेज, टू और मोर वही बोल सकते हैं या मोर देन वन पर्पजेज। ठीक है, तो हम बात कर रहे हैं एक से ज्यादा, ठीक है, डिफरेंट पर्पजेज, तो लिख लो more than one, more than one, ठीक है, उसके आगे लिख लेना मोर देन वन। अगर हम बात करें तो उस कंडीशन में मल्टीपर्पज Reservoir उसको बोला जाएगा। चलिए अब एक नोट करके पॉइंट यहां पे मेंशन करवा देता हूं मैं, जो मैं बार-बार बोल रहा हूं कि if a reservoir is constructed, लिख लेते हैं उसको। I hope कि Reservoir में इतनी चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी, कट टू कट क्लियर हो गई होंगी और ये चीजें समझ में भी आई होंगी। ठीक है, अब Reservoir और डैम में कंफ्यूज नहीं हो गया। ठीक है, चलिए तो नोट करके एक पॉइंट मेंशन कीजिएगा और मुझे बता दीजिएगा, जैसा कि आपका फीडबैक था कि थोड़े से इश्यूज हो रहे थे, अभी क्लियर हैं क्या? जो बोर्ड की विजिबिलिटी को रिगार्डिंग मैंने लेटर्स की साइज भी इंक्रीज कर दी गई है और थोड़ा सा मार्कर्स भी चेंजेस कर दिए गए हैं, तो अभी आपको विजिबिलिटी प्रॉपर है या नहीं। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें, if a reservoir is constructed for single purpose, single purpose, that is suppose that is electricity generation, electricity generation, and it also serve, it also serve for irrigation, then it is not said to be, multipurpose reservoir, क्योंकि यहां पर अगर हम बात करते हैं, एम क्या बना के रखा था, एक सिंगल पर्पस इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन, लेकिन उसने इरिगेशंस का भी काम कर दिया, तो इसको मल्टीपर्पज नहीं बोला जाएगा, इसको या तो स्टोरेज बोला जाएगा या फिर आप किसी और तरीके से जनरली storage Reservoir इसको काउंट किया जाएगा। तो ये चीज़ हमें बहुत ध्यान रखना है। ऑब्जेक्टिव में कभी पूछ सकता है कि एक इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए हमने यूज़ किया है और उसको इरिगेशन या इरिगेशन के लिए यूज़ किया गया है, वहाँ पर हम वाटर डिस्ट्रीब्यूशन भी कर रहे हैं, तो बताइए क्या वो मल्टीपर्पज़ होगा? ऑप्शन होंगे कौन सा Reservoir डिफाइन होगा। तो ध्यान रखें ये मल्टीपर्पज़ नहीं होगा, एक चीज़ को ध्यान में रखते हुए डिजाइन किया है और दूसरे एम्स हमें मिल रहे हैं बस एज अ कॉम्प्लीमेंट्री। तो ये हो गई Reservoir की कहानी कि Reservoir कितने टाइप के होते हैं, Reservoir होता क्या है, उसकी हम बात कर रहे हैं। ठीक है, अब हम बात करेंगे most important topic, different zones in reservoir. यहां से डेफिनेशंस पूछी गई हैं आपको, यहां से डेफिनेशन पूछी गई हैं, मैं तो बोल रहा हूं इसको कम से कम फाइव स्टार मार्क कर देना। ठीक है, अब एक मैं डायग्राम बनाऊंगा यहां पर, आप उस डायग्राम को थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा और उस डायग्राम से आपको बहुत सारे टर्मिनोलॉजी मिलने वाली है। ठीक है, तो ये यहां पर इस तरीके का डायग्राम, ठीक है, यहां पर मैंने क्या किया है, ये एक ये एक Hydraulic Structure बनाया है। ठीक है, ये एक Hydraulic Structure बनाया है। इनिशियली जो हम बात कर रहे हैं वो पानी कुछ इस तरीके से आ रहा था, ये पानी आ रहा था, रिवर का लेवल ये था कुछ। ठीक है, थोड़ा सा और नीचे बना रहा हूं, ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा नीचे बना रहा हूं। ये रिवर का लेवल कुछ यहां पर था। ठीक है, इनिशियली जो रिवर लेवल था, ठीक है, ये क्या है, water level in river when structure is not constructed, structure is not constructed. अगर स्ट्रक्चर नॉट कंस्ट्रक्टेड किया गया है तो उस समय रिवर लेवल ये था। ठीक है, अब पानी का लेवल धीरे धीरे क्या होगा, बढ़ेगा। पानी का लेवल जैसे जैसे धीरे धीरे बढ़ रहा है तो पानी का लेवल एक कंडीशन तक पहुंचेगा जो कि कुछ यहां आएगा, यहां नहीं, इसके लेवल में आएगा।
ये पानी का लेवल पहुंचा, ठीक है। और ये क्या है, क्रीस्ट ऑफ बियर, अगर हम बात करें क्रीस्ट ऑफ स्पिलवे भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर हम जो बात करते हैं इसको बोला जाता है नॉर्मल पूल लेवल। क्या बोला जाता है? नॉर्मल पूल लेवल, या इसको बोला जाता है कंजर्वेशन लेवल। क्या बोला जाता है? कंजर्वेशन लेवल भी इसको बोला जाता है, और कंजर्वेशन लेवल, कंजर्वेशन लेवल इसको बोला जाता है, ठीक है। तो पानी यहां तक स्टोर हुआ, और जब पानी यहां तक स्टोर हो गया तो पानी कुछ इस तरीके से जाएगा या नहीं है, ये यहां पर ये रिवर बेड है कंप्लीटली हमारा, तो पानी कुछ इस तरीके से जाएगा या नहीं। ये आपका क्या हो गया, अप स्ट्रीम साइड, और ये आपका क्या हो गया है, down stream side. But but in case अगर मैं यहां पर एक स्पिलवे बना रहा हूं और उसका एक Gate लगा दिया है, ये Gate लगा दिया है, ठीक है, ये स्पिलवे Gate है, स्पिलवे Gate है, स्पिलवे का Gate है, तो पानी यहां पर कुछ लेवल ऊपर आ जाएगा या नहीं। पानी की बात करें तो कुछ लेवल यहां पर ऊपर तक आ जाएगा इस तरीके से या नहीं। तो इसको बोला जाता है maximum pool level, maximum pool level. तो कई बार ऐसे टर्मिनोलॉजी पूछ लेता है, maximum pool level क्या है, जब पानी का जो लेवल है, जो फ्लड है, एक्सेस फ्लड है या सरचार्ज वाटर है, नॉर्मल पूल लेवल से ऊपर आ जाता है तो उसको हम बोल सकते हैं maximum pool level बोल दिया जाता है, ठीक है, maximum pool level उसको बोल दिया जाता है। और maximum pool level की बात करें तो इसको बोला जाता है फुल Reservoir लेवल भी बोला जाता है, full reservoir level, full reservoir level भी इसको बोल दिया जाता है। अभी इतनी चीज क्लियर है, ये डायग्राम क्लियर है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं तो ये जो ओपनिंग है ये इसको कहा जाता है स्लुइस। क्या कहा जाता है? स्लुइस, मतलब Gate ओपनिंग दी है डैम के स्ट्रक्चर में। जो भी एक्सेस वाटर जब होने लगेगा स्पिलवे भी काम नहीं कर पाएगा उस पानी को निकालने का, नीचे स्लुइस दिया है। तो स्लुइस के जस्ट ऊपर से एक वाटर का आपको लेवल मिलेगा, यहां पर स्लुइस के जस्ट ऊपर से एक वाटर का लेवल यहां पर मिलता है, और ये वाटर लेवल जो होता है इसको कहा जाता है minimum pool level, minimum pool level या मिनिमम, देखो नॉर्मल पूल लेवल को कंजर्वेशन लेवल या reservoir, normal reservoir level, minimum pool level को मिनिमम Reservoir लेवल भी हम बोल सकते हैं। तो इस तरीके की टर्मिनोलॉजी यहां पर। और जब भी minimum pool level के नीचे पानी जाएगा, क्या आप उस पानी को यूज कर पाओगे?
क्या उस पानी को यूज कर सकते हो? उस पानी को यूज नहीं किया जा सकता है। तो ये जो लेवल है नॉर्मल पूल लेवल और बेड ऑफ Reservoir, या हम बात करते हैं ये रिवर बेड भी हो सकता है। ये क्या हो सकता है? River bed. इनिशियली जब यहां पर कुछ भी नहीं था तो ये क्या था? एक रिवर बेड था या नहीं? तो हम बात कर रहे हैं कि नॉर्मल minimum pool level और इसके बीच में जो ये स्टोरेज होता है इसको कहा जाता है dead storage. Dead storage क्यों कहा जाता है? बहुत ही डिफिकल्ट टाइम में इस स्टोरेज को हम यूज कर सकते हैं, अदरवाइज ये स्टोरेज हमारे कोई काम का नहीं होता है, तो उसको कहा जाता है dead storage. Again river bed level, river bed level और, और water level in the river, river का जो पानी का लेवल था जब स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्टेड नहीं किया गया था, और जो नीचे रिवर बेड लेवल था उस रिवर बेड लेवल के बीच में जो भी ये वॉल्यूम स्टोर्ड होता है वाटर का, उसको कहा जाता है बैंक और valley storage. बैंक और valley storage. एक्चुअल में अगर मैं बात करता हूं तो बैंक और valley storage अलग-अलग होते हैं, बट कॉमनली इनको सेम कहा जाता है। तो ये डेफिनेशन। अब तुमसे पूछा जाएगा भैया बताओ useful storage क्या होता है। तो useful storage जो हम बात करते हैं minimum pool level, सॉरी हाँ minimum pool level और नॉर्मल पूल लेवल के बीच में जो स्टोरेज निकल के आता है उसको हम क्या बोलते हैं? useful storage बोला जाता है। और यही स्टोरेज हमें काउंट करना होता है कि useful storage का कितना है। तो useful storage, अगर Reservoir की कैपेसिटी निकालना है तो अगेन मैं बता दूं, useful storage plus surcharge storage, useful storage plus surcharge storage minus river level minus valley level, इतना स्टोरेज माइनस करने पर ही हमें क्या मिलता है? हमें टोटल Reservoir कैपेसिटी मिल रही होती है। क्या मिल रहा होता है? Reservoir capacity. अगेन यहां पर एक स्टोरेज और मिल रहा है आपको, जो क्या है, कभी-कभी मिल रहा है जब फ्लड बहुत ज्यादा हो जाएगा। अब देखो यहां पर जो स्पिलवे Gate लगाया है, कई बार ये Gate नहीं लगाए गए, और अगर Gate नहीं लगाएंगे तब भी पानी का लेवल थोड़ा सा ज्यादा हो सकता है, तो इसको बोला जाता है surcharge storage. Surcharge storage, surcharge storage को बोला जाता है। तो अब क्वेश्चंस क्या पूछे थे, ये हमारी पूरी टर्मिनोलॉजी है, एक क्रॉस सेक्शन है। अगर आपने ये क्रॉस सेक्शन समझ लिया तो सारी चीजें। अब फिर से बात कर रहा हूं, जब पानी का लेवल देखो यहां पर एक एक करके बात कर रहा हूं, जब रिवर बह रही थी और आगे स्ट्रक्चर नहीं बनाया गया था तब ये पानी का लेवल था। इस पानी के लेवल और रिवर बेड के लेवल के बीच में जो हमारा लेवल होगा उसको हम बैंक या valley storage बोलते हैं, बैंक या valley storage बोलते हैं, ठीक है। और अगर हम बात करें तो थोड़ा सा ऊपर चलेंगे और Gate ओपनिंग के लेवल में आकर के एक पानी का लेवल होगा Reservoir का, जिसको हम बोलेंगे minimum pool level. और अगर minimum pool level पहुंच गया है मतलब अब हम उस पानी को अपने पर्पस के लिए यूज नहीं कर पाएंगे, क्योंकि स्लुइस से भी वो पानी हमें नहीं मिलने वाला है। तो इस स्टोरेज minimum pool level और रिवर बेड के बीच में जो स्टोरेज होगा उसको क्या बोलेंगे? Dead storage, मतलब वो मर चुका है, अब हम उसको यूज नहीं कर पा रहे हैं। समझ रहे हो बात को, ठीक है। और ऊपर जाते हैं, जब क्रेस्ट लेवल पे, जब हम अपने वियर का क्रेस्ट लेवल, ये हमारा क्रेस्ट लेवल है, ठीक है, ये क्रेस्ट है, क्रेस्ट ऑफ वियर है, और अगर क्रेस्ट लेवल पे पहुंचते हैं तो उस समय जो पानी का ऑर्डिनरी कंडीशंस में जो पानी का लेवल होगा उसको हम बोलेंगे नॉर्मल पूल लेवल या कंजर्वेशन पूल लेवल या कंजर्वेशन लेवल। तो हम जब बात करेंगे कि नॉर्मल पूल लेवल और minimum pool level के बीच में जो हमारा स्टोरेज होता है उसको हम क्या बोलते हैं, useful storage बोला जाता है। तो the volume of water which is available between normal pool level and minimum pool level is known as useful storage. और अगेन अगर फ्लड आया तो नॉर्मल पूल लेवल से पानी का लेवल ऊपर जाएगा, और पानी का लेवल जब स्पिलवे के Gate तक पहुंच जाएगा तो उसको बोला जाएगा maximum pool level या full reservoir level, full reservoir level. तो फुल Reservoir लेवल पर हम मान लेते हैं कि डैम अब अपने एक्सट्रीम एंड पे पहुंच चुका है, और नॉर्मल पूल लेवल मतलब नॉर्मल कंडीशन में जो पानी का लेवल मेंटेन करना है, और maximum pool level maximum condition में जो पूछा है उसको सरचार्ज लेवल, यही तो वो एक्सेस वाटर है जिसको हम डिफिकल्ट टाइम में यूज कर लेंगे, यही तो वो एक्सेस वाटर है। ये तो नॉर्मली रिवर के कारण इतना पूल लेवल मिला है, नॉर्मल अगर हम बात करें रिवर के कारण नॉर्मल पूल लेवल मिला है, लेकिन जो बारिश का पानी आया वो स्टोरेज किसमें होगा, सरचार्ज स्टोरेज में स्टोर होगा, और इसी को हम एक्सेस टाइम में जब भी हमारा रिक्वायरमेंट होगी उस टाइम में हम यूज करेंगे तो वो सरचार्ज स्टोरेज कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा, सरचार्ज स्टोरेज कहा जाएगा। तो मुझे बताओ ये क्रॉस सेक्शन सभी को क्लियर है? अब एक क्वेश्चन पूछ लेता हूं, the level, the volume of water which is stored between the normal pool level and minimum pool level is known as, normal pool level and minimum pool level is known as storage, sorry, useful storage, surcharge storage, dead, uh, dead storage या नन ऑफ द अबव। तो क्या होगा, useful storage. अब ऐसे ऑब्जेक्टिव पूछे जाते हैं, तो हम बात ये भी पूछ लेता है useful storage is defined है in between normal pool level and maximum pool level, normal pool level and minimum pool level, maximum pool level and minimum pool level, या river, river, sorry, river level when structure is not constructed and in between normal pool level. तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, useful storage जो डिफाइन है वो normal pool level and minimum pool level के बीच में डिफाइन होने वाला लेवल कहा जाता है। तो सभी को ये बात क्लियर है, सभी को ये बात क्लियर है यहाँ पर, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा इसको नीचे बना देता हूं जिससे मुझे यहाँ पर साइड में लिखने के लिए जगह मिल जाए। तो ये है minimum pool level, तो देखो bank level and valley level में storage, bank and valley storage में थोड़ा सा डिफरेंस बता देता हूं। देखो जब रिवर बह रही है तो जो साइड के बैंक होंगे उन बैंक तक ही पानी जाएगा, ऊपर तक, बैंक के ऊपर वाले पोर्शन तक ही पानी जाएगा, तो उसको बैंक स्टोरेज बोल दिया जाता है। और जब ये स्ट्रक्चर कंस्ट्रक्ट कर दिया जाता है तो उस कंडीशंस में बैंक के साथ साथ इस जो डेप्थ है उस डेप्थ में भी पानी भरा रहेगा और एक वैली की तरह भरा रहेगा, तो इसलिए valley storage. तो दोनों को इंटरचेंजेबली हम यूज कर लेते हैं, बैंक स्टोरेज या valley storage, ठीक है, बैंक स्टोरेज या valley storage. और कई बार इसको बैक स्टोरेज भी बोल दिया जाता है। क्या बोल दिया जाता है? बैक स्टोरेज भी बोल दिया जाता है कि मतलब इतना पानी तो हमारा बना ही हुआ है, तो बैक स्टोरेज भी इसको बोल दिया जाता है। ये डायग्राम आंखों में बसा लो, यहां से क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं, एक एक करके हम इनके बारे में थोड़ा सा लिख लेंगे, ठीक है। लिखें तो सबसे पहला maximum water level that can reach that can reach in a reservoir, in a reservoir under ordinary operational condition, ordinary operational condition, comma, known as, known as, what is known as? That is known as normal pool level. क्या बोला जाएगा उसको? नॉर्मल पूल लेवल। मतलब मैक्सिमम वाटर लेवल जो नॉर्मल कंडीशन में Reservoir के अंदर हो सकता है उसको हम क्या बोल रहे हैं? नॉर्मल पूल लेवल बोलते हैं, ठीक है। तो हम बात करते हैं उसको नॉर्मल पूल लेवल, ठीक है। अब नेक्स्ट डेफिनेशंस, नेक्स्ट डेफिनेशंस की बात कर रहे हैं। एक हमने नॉर्मल पूल लेवल की बात कर ली, तो नॉर्मल पूल लेवल को अंडरलाइन कर लेना, ठीक है। दूसरा, दूसरा अगर हम बात करें तो दूसरी डेफिनेशन, दूसरी डेफिनेशन किसकी लिखेंगे हम? लिखेंगे maximum pool level की, ठीक है। तो maximum water level that can reach in a reservoir under flood conditions, under flood conditions, under flood condition और एक्सेस वाटर कंडीशन, और excess water condition, excess water condition. अब ये नॉर्मल ऑपरेशन कंडीशन नहीं है, कैसी है? एक्सेस वाटर कंडीशन है या फ्लड कंडीशन, मतलब रेनी सीजन के टाइम पे या किसी भी टाइम पे जहां पर पानी ज्यादा आ रहा है, तो known as मैक्सिमम या maximum pool level, या फिर उसको क्या बोला जाएगा, फुल Reservoir लेवल बोला जाएगा। क्या बोला जाएगा? Maximum pool level बोला जाएगा या फुल Reservoir. तो अंतर कहाँ है? अंतर यहाँ है, under flood conditions, under flood condition, और उसमें कैसा था, अंडर ऑर्डिनरी कंडीशंस। तो ये दोनों में डिफरेंस रहेगा लैंग्वेज में, आपको ये डिफरेंस थोड़ा सा देखना होगा, समझना होगा कि ये डिफरेंस क्या आपको बोल रहा है। क्लियर है बात? तो इतनी चीजें आपको यहां पर समझने की जरूरत हो जाएगी, ठीक है। तो फुल Reservoir लेवल या maximum pool level क्या कहा जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो नेक्स्ट क्या हो गया हमारा, नॉर्मल पूल लेवल हो गया, मैक्सिमम। अब कौन सा लेवल बचा हुआ है, ये minimum pool level की डेफिनेशन लिख लेते हैं, ठीक है। तीसरा लिखते हैं minimum pool level, इसके लिखिएगा the lowest water level up to which, up to which, up to which the water can, the water can extract from reservoir, मतलब वाटर को Reservoir से निकाल सकते हैं। The water can extract from reservoir under ordinary, ordinary operational condition, under ordinary operational condition comma known as, known as what, known as minimum pool level, minimum pool level. तो हमने क्या बोला कि वो मिनिमम लेवल जिसमें वाटर कैन बी ड्रॉन, या हम ऐसे लिखें वाटर कैन एक्सट्रैक्ट और water can drawn, water can drawn, drawn यानी निकालना, water can be drawn from reservoir under ordinary operational condition. तो अगेन क्या आ गया, under operational condition, minimum pool level जिसमें ऑपरेशन कंडीशन के अंदर वाटर को ड्रॉन कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, वो कंडीशंस हमारी क्या कहा जाएगा, minimum pool level कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा, minimum pool level कहा जाएगा। तो ये कंडीशंस हमें यहां पर ध्यान रखनी है, ठीक है, ध्यान रखनी है। तो हमारा क्या हो गया है, minimum pool level हो गया है। ये तो वाटर लेवल है रिवर का, इसको हमें कोई डिफाइन नहीं करना है। ये रिवर का बेड लेवल है, या हम बात करेंगे Reservoir का बॉटम लेवल है, या Reservoir बॉटम है, या हम रिवर बेड भी बोल सकते हैं, तो उस कंडीशंस को भी हमें अलग से डिफाइन नहीं करना है। अब एक एक करके मैं सारे स्टोरेज आपको डिफाइन कर देता हूं, ठीक है। सबसे पहले, सबसे पहले अगर हम बात करें तो सबसे पहले डिफाइन करते हैं हम dead storage को, ठीक है, dead storage को। तो dead storage की बात करेंगे ठीक है, dead storage is defined, is defined as volume of water stored, stored between no, sorry, minimum pool level, minimum pool level and, and river bed level, river bed level, और, और volume of water, और volume of water stored, stored below minimum pool level. Minimum pool level के नीचे जो भी वॉल्यूम ऑफ वाटर स्टोर्ड होगा उसको हम क्या बोलेंगे? Dead storage बोलेंगे। It is not, it can not be utilised, it can not be utilised under ordinary operational condition, ordinary operational condition, operational condition, under ordinary operational conditions के अंदर इसको हम यूज नहीं कर सकते हैं। इसके लिए कुछ एक्स्ट्रा तिकड़म लगाने पड़ेंगे तब जाकर के हम इसको यूज कर पाएंगे। ठीक है, तो ये आपकी किसकी डेफिनेशन हो गई? Dead storage की। ठीक है, अब हम पहले useful storage की डेफिनेशन लिखते हैं कि useful storage क्या होता है। ठीक है, next fifth number, the volume of water stored between normal pool level and, and minimum pool level is known as useful storage. It is, it is that volume of water which can be utilized under ordinary conditions. Ordinary conditions के अंदर हम बात कर रहे हैं, जो हमारा यूज कर सकते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? Useful storage बोला जाता है। तो useful storage क्लियर है सभी को, ये हमारा क्या बोला जाता है? Useful storage बोला जाता है। अब हमारा क्या बचा है? सरचार्ज स्टोरेज बचा है एंड valley storage बचा हुआ है। ठीक है, तो सिक्स नंबर जो हम लिखेंगे सरचार्ज। तो देखिएगा ये डेफिनेशंस इंपॉर्टेंट हैं, आप डेफिनेशंस अपने आप बना सकते हैं अगर आप डायग्राम दिमाग में रखते हुए। ठीक है, fifth and six, It is, it is volume of water stored above, above normal pool level और stored between normal pool level and, and maximum pool level. अगर हम बात करें तो it is uncontrolled storage, uncontrolled storage. Uncontrolled क्यों बोला है? क्योंकि ये फ्लड के कारण होने वाला स्टोरेज है, और फ्लड के कारण होने वाला स्टोरेज है तो अनकंट्रोल्ड स्टोरेज हो गया। जबकि useful storage क्या है? कंट्रोल्ड स्टोरेज है, इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं टोटल इनफ्लो, और अगर इनफ्लो से ज्यादा, अगर इनफ्लो ज्यादा आया और आउटफ्लो कम हो रहा है, या हमारा इनफ्लो कम है, सॉरी इनफ्लो कम है, सॉरी आउटफ्लो कम है और इनफ्लो कांस्टेंट बना हुआ है, क्योंकि रिवर से तो इनफ्लो कांस्टेंट बना होगा, तो इनफ्लो कांस्टेंट बना हुआ, आउटफ्लो कम है, तो हम आउटफ्लो बढ़ा देंगे, तो इसको कंट्रोल कर सकते हैं कि inflow is equal to outflow रहे। बट अगर ये फ्लड आ रहा है तो यहां पर एक कंडीशंस होगी कि inflow is equal to outflow रहेगा, और उसके बाद हम एक ऐसी कंडीशंस पे पहुंच जाएंगे जहां पर इनफ्लो बहुत ज़्यादा हो जाएगा और आउटफ्लो उतना ज़्यादा नहीं मिलेगा। तो ऐसे लेवल को हम क्या बोलेंगे? ऐसे लेवल को हम बोलेंगे अनकंट्रोल्ड स्टोरेज। ठीक है, तो अनकंट्रोल्ड स्टोरेज भी बोला जा सकता है इसको, और क्या बोला जा सकता है? सरचार्ज स्टोरेज भी बोला जा सकता है। ठीक है, और ये स्टोरेज कब तक रहेगा? जब तक फ्लड की कंडीशंस रहेंगी। तो ये स्टोरेज केवल कब तक रहेगा? जब तक फ्लड की कंडीशंस डिफाइन रहेंगी, जब तक हमारा ये स्टोरेज डिफाइन रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट लास्ट, लास्ट क्या है हमारा? Dead storage, sorry valley storage, 6 and 7। Valley storage is defined as volume of water, volume of water stored between, between, between normal river level before construction, before construction and, and river bed level, क्या बोला है? valley storage या बैक, बैंक स्टोरेज हम क्या बोल रहे हैं? Is defined as the volume of water stored between normal river level and before normal river level before construction and river bed level. River bed level और नॉर्मल रिवर लेवल के बीच में जो भी हमारा स्टोरेज आने वाला है उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं हमारा valley storage या बैक स्टो-, बैंक स्टोरेज या फिर बैक स्टोरेज, उस कंडीशंस को। तो क्या सारी डेफिनेशंस क्लियर हो गई हैं अभी आपको? एक एक करके सारी डेफिनेशंस भी लिख ली हैं, एक एक करके सारी चीज़ें भी यहाँ पर डिफाइन कर रहे हैं, ठीक है। तो अगेन अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक और टर्म होता है, क्या? एक टर्म होता है ट्रैप एफिशिएंसी। एक टर्म होता है क्या? Trap efficiency. ट्रैप एफिशिएंसी भी कई बार हमसे एग्जाम में पूछ लिया गया है, ट्रैप एफिशिएंसी क्या होता है, ठीक है। तो ये तो जोन वाला टॉपिक हमारा कंप्लीट हो गया है। अब जब हम प्लानिंग कर रहे हैं Reservoir की तो वहां पर एक टॉपिक पूछा जाता है trap efficiency. Trap efficiency, trap efficiency क्या होता है? देखो जनरली क्या होता है, तुमने देखा होगा कि अगर एक Reservoir है और Reservoir में अपस्ट्रीम साइड से पानी आ रहा है तो इस पानी यानी रिवर के साथ सेडिमेंट आएंगे या नहीं, और जैसे जैसे सेडिमेंट यहाँ पर जमते जाएंगे तो सेडिमेंट जमते जाएंगे तो सेडिमेंट जमने से आ जो बाहर साइड पे हमें फ्लो मिलेगा वो सेडिमेंट फ्री मिलेगा। क्या मिलेगा? सेडिमेंट फ्री मिलेगा। यानी डाउन स्ट्रीम एंड में हमें सेडिमेंट फ्री वाटर चाहिए क्योंकि इरिगेशन पर्पज से चाहिए, और अगर सेडिमेंट साथ में पहुंच गए तो हमारा इरिगेशन खराब हो सकता है, मतलब जो, अ, जमीन की उपजाऊपन है वो खराब हो सकता है सेडिमेंट्स के पहुंचने से, या नहीं? बिल्कुल हो सकता है। अभी तक हमने पिछले लेक्चर्स में ये सारी चीज़ें पढ़ते हुए आए हैं। या इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में गए, पता चला टरबाइन में घुसा और सेडिमेंट था और टरबाइन में फंस गया, तो क्या कुछ ना कुछ ड्रॉबैक हो जाएंगे या नहीं? तो हमें वहां पर डिफाइन करनी पड़ती है Reservoir की ट्रैप एफिशिएंसी, ठीक है। तो Reservoir की ट्रैप एफिशिएंसी होता है percentage of inflow sediment. It is defined as, it is defined as, it is defined as percentage of inflow sediment. Percentage of inflow sediment. Inflow sediment का मतलब है जो सेडिमेंट यहां पर Reservoir के अंदर एंट्री है। Percentage of inflow sediments which are retained, which are retained, जो कि क्या हो गए हैं, रिटेन्ड हो गए हैं in the reservoir, in the reservoir, reservoir के अंदर जो कि क्या हो गए हैं, इंट्रैप्ड हो गए हैं या रिटेन्ड हो गए हैं। Uh, if, if all the precautions measure are taken, all the precautions measures are taken, अगर सभी तरीके के प्रिकॉशंस मेजर लिए गए हैं और तब भी ऐसे सेडिमेंट्स जो यहां पर ट्रैप हो गए हैं उनको अगर हमने परसेंटेज में शो किया वो ट्रैप एफिशिएंसी कहलाएगी। तो अगर हम ट्रैप एफिशिएंसी की बात करें तो ट्रैप एफिशिएंसी को जो डिफाइन करते हैं ईटा ट्रैप से डिफाइन कर देते हैं, ईटा ट्रैप। और ट्रैप एफिशिएंसी हो जाता है sediment particle, sediment particle entrapped या फिर retained, entrapped in reservoir upon total sediment passing through reservoir, passing through reservoir. Reservoir से पास होने वाले जो टोटल सेडिमेंट हैं और इनको परसेंटेज में शो करेंगे तो 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ट्रैप एफिशिएंसी जो होती है वो सेडिमेंट पार्टिकल, यहां पर देखो मान लो मैंने कहा 10 पार्टिकल आए, कितने आए? 10 पार्टिकल, 9 यहां रुक गए और एक यहां निकल गया, 9 यहां रुक गए तो एक यहां निकल गया, तो कितना 9/10 हो जाएगा, और 9/10 इंटू 100 कितना 90%। तो जनरली जो ट्रैप एफिशिएंसी है, हम Reservoir की जो ट्रैप एफिशिएंसी है वो हम क्या कर रहे हैं, सारे precaution measure, precaution measure silt controlling devices आपने पढ़े हुए थे या नहीं, सिल्ट कंट्रोलिंग डिवाइसेस, तो सिल्ट कंट्रोलिंग डिवाइस के थ्रू या किसी भी तरीके से प्रिकॉशन मेजर्स लेकर के हमने बात की है कि वहां पर बात कर रहे हैं। तो जनरली जो ट्रैप एफिशिएंसी है वो 95% से 100% के बीच में होनी चाहिए, 95% से 100%। और अगर ट्रैप एफिशिएंसी 90% से कम हो जाती है तो उस कंडीशन में हम बोलते हैं Reservoir की एज टर्मिनेट हो चुकी है, Reservoir की एज टर्मिनेट। साथ ही साथ अगर useful storage 20% से कम हो जाता है, अगर useful storage की बात करें और 20% से कम हो जाता है तो उस कंडीशन में भी हम बोलते हैं Reservoir को टर्मिनेट करने का टाइम आ गया है। ठीक है, ठीक है, तो ये कंडीशंस हमारे होते थे, ये सारे पॉइंट मैं अभी लिखवा दे रहा हूं। ठीक है, तो हम बात करते हैं, लेकिन एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्या? ट्रैप एफिशिएंसी जो है वो फंक्शन होता है किसका? कैपेसिटी अपॉन इनफ्लो रेशियो का, कैपेसिटी अपॉन इनफ्लो रेशियो का। अब ये कैपेसिटी अपॉन इनफ्लो रेशियो क्या है? कैपेसिटी मतलब Reservoir की कैपेसिटी की बात कर रहे हैं, ठीक है, Reservoir की कैपेसिटी की बात कर रहे हैं, और इनफ्लो मतलब पानी का कितना फ्लो आ रहा है। तो ट्रैप एफिशिएंसी, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बना के लिख लेना, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बना के लिख लेना कि trap efficiency is a function of capacity to inflow ratio.
Trap efficiency is a function of capacity to inflow ratio. और अगर कैपेसिटी टू इनफ्लो रेशियो का फंक्शन हुआ तो जैसे जैसे कैपेसिटी कम होगी सेडिमेंट की ट्रैप एफिशिएंसी कम हो जाती है। जैसे जैसे कैपेसिटी कम होगी वैसे वैसे ट्रैप एफिशिएंसी कम हो जाती है। देखो अगर हम बात करें इनिशियल स्टेज की बात करें तो इनिशियल स्टेज पे सबसे ज्यादा कैपेसिटी है। इनिशियल स्टेज पे जब Reservoir बना है कैपेसिटी सबसे ज्यादा है, तो इस समय ट्रैप एफिशिएंसी भी ज्यादा। इनफ्लो को क्या रखें, कांस्टेंट। अगर हमने बोल दिया इनफ्लो क्या है, कांस्टेंट है, इनफ्लो क्या है, कांस्टेंट। अगर इनफ्लो कांस्टेंट है तो कैपेसिटी ज्यादा होने पर ये ज्यादा सेडिमेंट को ट्रैप करेगा या नहीं, मतलब ये कुछ विड्थ कम हो गई। अब, अब हम देखें तो जो स्टोरेज हो रहा है वो धीरे-धीरे कम होता जा रहा है या नहीं, और स्टोरेज कम होने के कारण अब आसानी से जो नीचे आपने लगाई हुई थी सिल्ट कंट्रोल डिवाइस, मान लीजिए इतने पैरामीटर में लगाई हुई थी, तो अगर कैपेसिटी कम हो गई तो अब जो ट्रैप होंगे पार्टिकल वो कम पार्टिकल ट्रैप हुए या नहीं, ज्यादा से ज्यादा पार्टिकल क्या हो जाएंगे, निकल जाएंगे या नहीं। तो कैपेसिटी अगर हम इनफ्लो को कांस्टेंट मानते हैं, इनफ्लो को कांस्टेंट मानते हैं तो कैपेसिटी ट्रैप एफिशिएंसी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। और जब ट्रैप एफिशिएंसी कम हो गई तो हम Reservoir को टर्मिनेट कर देंगे, क्योंकि अगर ट्रैप एफिशिएंसी कम हो गई है तो पानी जो सेडिमेंट है वो डाउन स्ट्रीम साइड में पहुंच रहे हैं, तो इरिगेशन के लिए पर्पस फुलफिल नहीं होगा, आ, टरबाइन में पानी फीड कराने के लिए फुलफिल नहीं होगा, अगर वाटर सप्लाई स्कीम है तो उसके लिए फुलफिल नहीं होगा। तो ये पॉइंट थोड़ा सा यहां पर ध्यान रखना है। तो इन सभी पॉइंट को मैं यहां पर लिखवा दे रहा हूं, ठीक है, नोट करके पॉइंट बना दे रहा हूं, यहां पर नोट करके पॉइंट बना देता हूं, ठीक है। तो ये तो पॉइंट जरूर लिख लेना, important point, trap efficiency is a function of capacity to inflow ratio, ठीक है। उसके बाद नोट करके पॉइंट लिखिएगा, trap efficiency should be ninety percent, sorry, 95% to 100% if, if trap efficiency is less than 90% then reservoir is terminated. Reservoir should be terminated. Reservoir को क्या कर देना चाहिए, टर्मिनेट कर देना चाहिए, मतलब इसको दूसरे से कंस्ट्रक्ट करना चाहिए, ठीक है। तीसरा point, if inflow is constant, if inflow is constant then higher capacity, higher capacity On higher capacity, on higher capacity, on higher capacity trap efficiency, trap efficiency will be higher, will be higher. मतलब जो बड़े-बड़े Reservoir होते हैं जिनकी कैपेसिटी ज़्यादा होती है वहां पर ट्रैप एफिशिएंसी उतनी ही ज़्यादा होती है, और छोटे Reservoir की बात करें तो ट्रैप एफिशिएंसी वहां पर कम हो सकती है एज कंपेयर टू बड़े Reservoir. ठीक है, नेक्स्ट तीसरा और चौथा point, if useful storage is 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 decreased by decreased by 20% or more of its design capacity, of its design capacity, जो भी डिजाइन कैपेसिटी थी उसका 20% या उससे ज्यादा डिक्रीज हो चुका है क्या useful storage, then reservoir should be terminated, should be terminated. मतलब उस Reservoir को अब हमें यूज नहीं करना चाहिए। तो ये सारी कंडीशंस यहाँ पर होती हैं। तो ये जो तीन चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इन पर भी क्वेश्चंस बना करके आपसे पूछा जा सकता था। ठीक है, इन तो हमने इन पॉइंट्स को भी यहाँ पर मेंशन कर लिया है कि कब तक Reservoir को हम क्या माने। और ये पॉइंट ध्यान रखना, ये कब है, जब इनफ्लो कांस्टेंट है। अगर इनफ्लो चेंज हो रहा है तो कैपेसिटी अपॉन इनफ्लो रेशियो देखना पड़ेगा, अगर इनफ्लो कांस्टेंट नहीं है तो कैपेसिटी अपॉन इनफ्लो रेशियोज आपको चेक करना होगा, उस कंडीशंस की हम बात करेंगे। तो ये था हमारा, अ, lectures reservoir and its planning के बारे में कि Reservoir और उसकी प्लानिंग किस तरीके से करना है और क्या-क्या टर्म्स आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंटली पढ़ना है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर कंप्लीट की। अब Hydraulic Structure में हम नेक्स्ट लेक्चर में जो स्टार्ट करने वाले हैं वो डैम स्टार्ट करेंगे और डैम के बाद उसी सेक्शंस में कंटिन्यू करेंगे स्पिलवे को, तो डैम एंड स्पिलवे की बात करेंगे और इन द लास्ट मॉड्यूल हम बात करेंगे रिवर ट्रेनिंग वर्क्स की। तो कैसा लगा आपका आज का लेक्चर हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा और जल्दी आपको बाकी लेक्चर्स भी प्रोवाइड हो जाएंगे। So thank you everyone, thank you for watching. सभी लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, success pride के एप्लीकेशंस डाउनलोड कर लीजिएगा, काफ़ी कुछ वहाँ पर चीज़ें आपके लिए आने वाली हैं। So thank you, thank you so much everyone.